Hello everyone, O2 IAS Academy के यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में मैं बात करूंगा HCS की तैयारी के बारे में कि किस तरीके से वर्किंग पीपल जो ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं वो Haryana Civil Service की तैयारी को कंटिन्यू कर सकते हैं, क्या उसके पैरामीटर्स रहेंगे। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ नया जो एग्ज़ाम का पैटर्न आया, उसका सिलेबस, पहली बात उसकी तैयार कैसे करना है, उसकी एक स्ट्रेटेजी, कौन सी books पढ़नी चाहिए, कौन सी नहीं पढ़नी चाहिए, study material क्या रहेगा, ऑप्शनल सब्जेक्ट कैसे चूज़ करना है, इस तरीके के बहुत सारे सवालों का मैं डिटेल्ड जवाब दूंगा, एक बैलेंस्ड आंसर आपको मिलेगा। और ये इसीलिए ये वीडियो थोड़ा सा लंबा है, तो प्लीज़ बी पेशेंट। अगर if you are serious about HCS तो इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं इन अ सिंगल टच। और इसके बाद भी अगर कुछ बचता है तो मैं अपना कॉन्टैक्ट पॉइंट छोड़ के जाऊंगा, आप वहाँ पे कॉल या मैसेज करके डाउट्स पूछ सकते हो। बिफोर we start मैं आपको अपने बारे में बता देता हूँ। मेरा नाम Santokh Singh Brar है। I have studied masters of technology in system software और मैं पिछले छः सात साल से सिविल सर्विस एस्पायरेंट्स को मेंटोर कर रहा हूँ O2 IAS Academy as well as certain certain other academies में। आपने मुझे यूट्यूब वीडियोस में देखा होगा, O2 IAS Academy के चैनल पे मैं करंट अफेयर एक्सप्लेन्ड की सीरीज़ करता हूँ, प्लस बहुत सारी इस तरीके की हाउ टू या गाइडेंस वीडियोस बनाता हूँ एस्पायरेंट्स के लिए। Apart from our YouTube channel आपने मुझे किसी मोटिवेशनल प्लेटफॉर्म जैसे लाइक जोश टॉक वगैरह पे भी देखा होगा, वहाँ पे भी मेरी एक दो वीडियोस अवेलेबल हैं। जिन लोगों ने नहीं भी देखा तो उनको मैंने ऑलरेडी बता दिया। It's been a six seven years, तो मुझे एक ठीक ठाक नुआंसेस पता है कि किस तरीके से तैयारी करी जा सकती है और मैं आपको वहाँ पे हेल्प कर सकता हूँ। एक लास्ट और चीज़ कि जो लोग घर पे बैठे तैयारी कर रहे हैं, जो लोग वर्किंग हैं, अकेडमीज़ तक नहीं आ सकते अभी, तो वैसे भी चलो कोविड की वजह से प्रॉब्लम चल रही है, हम लोग उनके लिए एक online batch, special online batch run करते हैं वर्किंग लोगों का HCS की तैयारी करने के लिए। आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। उसके लिए आपको हमारी मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करके जानकारी मिल जाएगी, या आप नीचे फ्लैश हो रहे नंबर पे भी कॉल कर सकते हो। हम इस पे ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, सो that हम सीधे पॉइंट पे आते हैं। सबसे पहले कुछ कुछ बेसिक Information अबाउट HCS की, कौन सी कितनी पोस्ट्स आती हैं, कितनी आ, क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, 42 इयर्स की एज लिमिट है, उसमें क्या क्या रिलैक्सेशंस हैं, या नया Examination Pattern क्या है, अपडेटेड सिलेबस क्या है। तो तीन पहली तीन चीज़ें मैंने इन पे एक ऑलरेडी एक छोटा सा वीडियो बनाया। ऑल्दो मैं आपको एक्सपेक्ट करता हूँ if you are a serious HCS aspirant तो आपको इन तीन बेसिक चीज़ों का मालूम होना चाहिए। फिर भी अगर नहीं है तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके एक छोटी सी वीडियो उसको देख के ये बेसिक जानकारियाँ ले भी सकते हैं। बाकी चीज़ें पैटर्न वगैरह, सिलेबस वगैरह क्या पढ़ना है वो मैं इस वीडियो में बात करूँगा। सबसे बड़ा क्वेश्चन यो एक वर्किंग एस्पायरेंट के दिमाग में आता है कि क्या मुझे तैयारी करने की आवश्यकता है, क्या अब जब मैं एक जॉब में सेटल हो चुका हूँ तो मैं इसी को आगे परसू करता हूँ, मुझे एग्जीक्यूटिव या इस तरीके की जॉब्स में जाना चाहिए, क्या मैं सक्सेसफुल हो पाऊँगा, या इस तरीके के और भी बहुत सारे n number of questions aspirant के दिमाग में आते हैं। देखिए, I am no one to answer, जो आपके दिमाग में है वो उसको आप खुद ही आंसर कर सकते हो, बट मैं वहाँ पे आपको एक दो की पॉइंटर्स बताना चाहता हूँ।
पहली बात है जी, HCS या इस तरीके की एग्जीक्यूटिव जॉब्स जो हैं यहाँ पे स्टूडेंट्स या एस्पायरेंट्स क्यों जाते हैं? Because they can influence the system. Influence के लिए, पावर के लिए, या आप मोटिवेटेड हो कि मुझे सोसाइटी के लिए कुछ करना है। काम तो आप कर ही रहे हो, आप एग्जिस्टिंग जॉब में भी काम कर रहे हो और बाकायदा आपको इस जॉब से भी ज़्यादा काम एग्जीक्यूटिव में करना पड़ सकता है, बट वहाँ पे काम करने में कुछ ना कुछ सेटिस्फेक्शन लोगों को मिलता है बिकॉज आप सोसाइटी के लिए कुछ काम कर रहे हो, या कुछ लोगों को पावर एंजॉय करने का एक एक शौक होता है, इन्फ्लुएंस होता है लोगों पे, सोसाइटी पे, सिस्टम पे आपका। अगर इन सारी चीज़ों में आपका इंटरेस्ट है, आपकी ओरिएंटेशन है, तो then you should give it a try. अगर आप इन सारी चीज़ों के लिए नहीं जाना चाहते, आपको लगता है कि ये जॉब छोड़ के मैं कोई आराम की जॉब कर लूँगा, तो let me tell you one thing, civil services कोई इस तरीके का जॉब नहीं है जिसमें आप अपनी अटेंशन दिए बिना काम कर सकते हो। काम तो आप दोनों जॉब्स में कर रहे हो, बट काम के साथ साथ वहाँ पे आपको थोड़ा सेटिस्फेक्शन रहेगा बिकॉज आपके पास वो पावर, वो इन्फ्लुएंस, वो सोसाइटी के लिए काम करने की जो डेडिकेशन है उसमें आप कर पाओगे without having any kind of trouble और डिफिकल्टी। और फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स जो जॉब के रहते हैं, रेम्यूनरेशंस है या पे एंड पर्क्स हैं, वो तो सारा कुछ वहाँ पे रहते रहता है, उसके बारे में बताने का मुझे आई गेस ज़रूरत भी नहीं है, आप सभी लोग जानते हो। सो इन केस आप में मोटिवेशन है कि मुझे कुछ ना कुछ करना है और मुझे यहाँ से निकल के एक इन्फ्लुएंशियल जॉब में जाना है, तो देन यू शुड प्रिपेयर. अगर आपको लगता है कि ये जॉब मेरे लिए डिफिकल्ट है और मैं कोई आसान जॉब ढूंढ रहा हूँ, तो ये जॉब आपके लिए नहीं है। Civil service is also a difficult job. ठीक है, तो इस नोट के साथ हम लोग शुरू करते हैं। पहला, मैं आपको कोई फॉल्स होप्स नहीं दे रहा, तो मैं सारी चीज़ें क्लैरिफाई कर रहा हूँ कि किसमें कितना टाइम लगेगा, क्या सक्सेस का रेट है और किस। तो सिलेबस कंप्लीशन, जो सिलेबस है जो मुझे आपको आगे बताना है, सिलेबस कंप्लीशन प्री और मेंस दोनों स्टेजेस का अगर हम सिलेबस कंप्लीट करते हैं डेली के तीन से पाँच घंटे की प्रोडक्टिव स्टडी के बाद, तो हमें बारह से पंद्रह महीने अप्रॉक्सीमेटली वन टू one point five years आपको यहाँ पे स्पेंड करना पड़ सकता है। अगर आपका ये टाइम आप दिन के तीन से पाँच घंटे प्रोडक्टिव पाँच घंटों को बढ़ा लेते हो, ऊपर लेके जाते हो, तो टाइम कम हो जाएगा। अगर ये टाइम कम आता है, डेली का टाइम कम आता है, तो आपको मंथ्स इंक्रीज हो जाएंगे। This is for the clarity purposes. यानी कि एवरेज अगर आप अच्छे चार घंटे स्पेंड करते हो फॉर फोर फिफ्टी डेज, तो विद इन एटीन हंड्रेड आवर्स आपकी तैयारी कंप्लीट हो जाएगी, राइट right? अच्छे से तैयारी कंप्लीट हो जाएगी। लोग तो तीन महीने में भी पढ़ लेते हैं, लोग तीन तीन साल भी पढ़ते रहते हैं। दोनों केसेस में बहुत बार देखा है कि स्टूडेंट सक्सेस नहीं होते। उसके बहुत सारे नुआंसेस हैं, कारण हैं, जिनको मैं आगे बात करूंगा। यहाँ पे मुझे जस्ट आपको क्लैरिफाई करना है कि इतना टाइम लगेगा ही लगेगा, मैं कोई शॉर्टकट नहीं बताने वाला या आपको मतलब एक महीने में सिविल सर्वेंट नहीं बना दूंगा। स्टिल इस इस डेडिकेशन की अगर आप अपने आप से प्रॉमिस करते हो तो देन आई कैन प्रॉमिस कि डेफिनेटली आपके चांसेस बहुत ब्राइट है।
सबसे पहले Exam Pattern और सिलेबस हल्का सा मुझे आपको बताना है। तीन स्टेजेस में एग्जाम होता है। पहला है प्रिलिमिनरी स्टेज, दूसरा है मेंस एंड तीसरा है इंटरव्यू। प्रीलिम्स जो है उसमें दो पेपर होने हैं। जीएस का पेपर है हंड्रेड मार्क्स का, सी सेट का पेपर है हंड्रेड मार्क्स का। सी सेट और इंटायरली जो स्टेज वन है ये एक स्क्रीनिंग का स्टेज आता है, यानी कि जस्ट बहुत सारे एक डेढ़ लाख एस्पायरेंट से हम लोग कुछ दस परसेंट लोगों को स्क्रीन करेंगे कि ये लोग आगे मेंस में जा सकते हैं नहीं। इसके अलावा प्रीलिम्स का कोई काम है नहीं। इसमें GS, general knowledge, general studies से सौ क्वेश्चन आने हैं हंड्रेड मार्क्स के, और मैथ्स, रीजनिंग इस तरीके के सौ क्वेश्चन आने हैं सी सेट के। सी सेट अब इन्होंने नया चेंज जो करा है, लेटेस्ट अपडेट जो है वो सी सेट में जस्ट आपको थर्टी थ्री परसेंट सिक्योर करने हैं मार्क्स, पास होना है। बाकी का जो मेरिट है प्रीलिम्स का वो जीएस के मार्क्स के बेसिस पे जाएगा। Once you have cleared the prelims, आप मेंस में पहुंच गए तो आपका कोई भी काम नहीं रह जाता। जो प्रीलिम्स में मार्क्स जिसके जितने भी आए वो वहीं तक हैं। इसके बाद उनको फाइनल सिलेक्शन में कंसिडर नहीं किया जाएगा। छह सौ मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, प्रीलिम्स एमसीक्यू होता है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं। स्टेज टू जो है वो डिस्क्रिप्टिव है, सिक्स हंड्रेड मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव, डिफरेंट पेपर्स होंगे जिसमें लैंग्वेज का पेपर है, जीएस का पेपर है, ऑप्शनल का भी पेपर है। और यहाँ से कुछ बंदे शॉर्टलिस्ट होंगे इंटरव्यू के लिए, और फाइनल मेरिट जो बनेगा वो मेंस प्लस इंटरव्यू के मार्क्स को जोड़ के बनेगा। उसके अकॉर्डिंगली रैंक्स आएंगे, सर्विसेज अलॉट होंगी, अल्टीमेटली जो शाइनिंग स्टार्स होंगे वो इन्हीं दोनों के बेसिस पे निकलते हैं। सो, हमारी प्रेपरेशन का फोकस भी जो जो है वो प्रीलिम्स और मेंस पे इक्वल होना चाहिए, ताकि क्योंकि हमारा अल्टीमेट सिलेक्शन तो मेंस और इंटरव्यू ही करवा रहे हैं। सिर्फ प्रीलिम्स में अगर फोकस करेंगे तो आपकी तैयारी बेकार हो जाएगी। अब पैटर्न के बाद हमें कंपटीशन को समझना है कि who is your competition. Try to understand some basic points कि ये एग्ज़ाम हरियाणा में एक लाख से ज़्यादा लोग फिल करते हैं। उसमें से नाइन्टी परसेंट लोग तो ऐसे होते हैं कि जो तैयारी नहीं करते, सिर्फ पेपर देखने जाते हैं या अपनी किस्मत आजमाने जाते हैं प्रीलिम्स के लिए, वो आपका कंपटीशन नहीं है। लेकिन बाकी का दस परसेंट जो क्रीम है ना, उसमें वो लोग भी हैं जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं हरियाणा से फ्रेशर्स। इसमें वो लोग भी हैं जिनके यूपीएससी के छः अटैम्प्ट पूरे हो गए लेकिन अभी तक उन्होंने अपनी हिम्मत नहीं हारी है, तो वो हरियाणा में अपना लक आजमा रहे हैं। लक क्या, वो उनका बहुत हार्ड वर्क है, उसको वो प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कर रहे हैं। इसके साथ साथ ऐसे भी लोग हैं जिनको यूपीएससी में बहुत लोअर रैंक मिला और वो स्टेट में एग्जीक्यूटिव रैंक लेने की कोशिश कर रहे हैं, या ऑलरेडी वर्किंग लोग हैं just like teachers are there, या गवर्नमेंट एरियाज में आपके जैसे लोग हैं जो तैयारी करके बैठे थे, छोटी जॉब ले ली लेकिन अभी अटैम्प्ट करना छोड़ा नहीं है। सो, इस दस परसेंट में जो रेस है ये वाकई डिफ़िकल्ट है और आपको इन्हीं दस परसेंट के साथ compete करना है। देखने में ये लगता है कि यहाँ पे कोई लेवल प्ले ग्राउंड नहीं है, लेकिन हमें अपनी स्ट्रेटेजी के साथ इन्हीं लोगों के साथ लेवल प्ले ग्राउंड क्रिएट करना है और इनसे तेज दौड़ना है अगर आप सक्सेस होना चाहते हो। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं हमारे पास इसी तरीके का कंपटीशन दिखाने के लिए। जस्ट लाइक लास्ट ईयर के जो टॉपर थे Amit Maan, he was one of our students. तो ये गजटेड जॉब ऑलरेडी कर रहे थे मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर, HCS दिया, सिलेक्ट हो गए। बहुत टाइम से प्रिपेयर किया पहली जॉब्स पाने के लिए, थोड़ा सा और एडिशन दिया। अगर आप compete करना चाहते हो तो इस तरीके के बहुत सारे लोग यहाँ पे मिलेंगे। जॉब के साथ ही तैयारी कर रहे थे तो, लेकिन सक्सेस हुए। दूसरे देखिए मिस्टर अमित रंगा हैं, ये TEHSILDAR मिला पिछले ही HCS में इनको। अब ये एक प्राइवेट जॉब कर रहे थे, फ्रेशर थे। प्राइवेट जॉब करते करते इन्होंने साथ साथ तैयारी भी करी और एक अच्छा रैंक अटेन करा। वही लेवल प्ले ग्राउंड अपने से अच्छे पढ़े लिखे स्टूडेंट्स को भी इन्होंने पीछे छोड़ दिया। इनको भी आपने काफ़ी प्लेटफॉर्म्स पे देखा होगा, इनका इंटरव्यू हमारे यूट्यूब चैनल पे भी पड़ा है, दो दैट्स एन डिफरेंट इशू। इसके साथ साथ बहुत सारे और स्टूडेंट्स भी थे जो यूपीएससी वाले यहाँ पे सिलेक्ट होते हैं, या इसके साथ साथ ऐसे भी थे जो थर्टी फाइव प्लस थे और ऑलरेडी कहीं ना कहीं जॉब कर रहे थे, उनका भी सिलेक्शन हुआ। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक्सपीरियंस्ड लोग ही यहाँ पे निकलते हैं, हर एक बंदा यहाँ पे लेवल प्ले ग्राउंड क्रिएट कर सकता है, but the deciding factor is उसकी स्ट्रेटजी क्या है, उसका डेडिकेशन कितना है। बट आपको पहले कंपटीशन समझना होगा कि इन लोगों से मुझे कम्पीट करना है, देन आप उस स्ट्रेटजी को फॉलो कर पाएंगे या उस एक स्ट्रेटजी अपने अकॉर्डिंगली बना पाएंगे। दिस इज़ व्हाट जो मैंने आपको मेन यहाँ पे बताने की कोशिश करी। नेक्स्ट है हमारा अप्रोच क्या रहेगा तैयारी को लेके। अप्रोच देखिए जी, क्वेश्चंस जो हैं ये पेपर कोई साइंटिस्ट्स के लिए तो आता नहीं है, एक बड़ा बेसिक का क्वेश्चन पेपर है, तो बेसिक्स हमें साथ साथ लेके चलने हैं। बेसिक्स क्या हैं, थोड़ी सी एन सी ई आर टीज़ हमें पढ़नी है। अगर एट्थ से ट्वेल्थ भी पढ़ोगे तो चलेगा, इलेवेंथ से ट्वेल्थ पढ़ोगे तो भी चलेगा, वो सिक्स टू टेंथ वाला सीन नहीं है, मैं आगे बताऊंगा। एन सी ई आर टीज़ पढ़नी है, थोड़ी बहुत स्टैंडर्ड बुक्स पढ़नी है, जो भी जी एस के सब्जेक्ट आपको आगे बताए जाएंगे। उससे भी बड़ी चीज़ ये है कि यहाँ पे आपको कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी है। ऐसा नहीं है कि आप पिछले दो दिन जो थे उनको पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ लिया और उसके बाद दस दिन छुट्टी मारी, फिर पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ लिया, फिर दस दिन छुट्टी मारी। इस तरीके से ये प्रेपरेशन काम नहीं करता। You have to be consistent. अगर आपने सोचा है कि मुझे चार घंटे लगाने हैं तो आपको चार घंटे लगाने पड़ेंगे। इस चार घंटे में आप क्या प्रोडक्टिव कर रहे हो उसको चेक करने के लिए या उसमें आपको डे टू डे बेसिस पे गाइड करने के लिए यू नीड अ मेंटोर। अब मेंटोर कोई भी हो सकता है। Mentor may be there may be a family friend of yours, there may be a friend of yours, there may be a cousin brother, whatever. अगर आपकी फैमिली में कोई है आपको हेल्प करने के लिए जिसको इस चीज़ का एक्सपीरियंस है, ऑलरेडी पेपर क्रैक कर रहा है या वो पढ़ा रहा है, आप उससे सपोर्ट ले सकते हो। या इनकेस कोई नहीं है तो then you can approach different जो प्रोफेशनल्स हैं, हमारे जैसे लोग हैं, आप उनको अप्रोच कर सकते हो। एक मेंटोर की आपको आवश्यकता होगी और मेंटोर वो होना चाहिए जिस पे आप ट्रस्ट कर सकते हो, जिसको आप फॉलो कर सकते हो एटलीस्ट वन और उससे ज़्यादा ईयर्स के लिए।
ऐसा नहीं होगा कि आप पहले आप अपनी अप्रोच भी साथ घुसेड़ रहे हो, किसी मेंटोर के भी साथ दो तीन मेंटोर्स की बात मिला के खिचड़ी पका रहे हो, तो अल्टीमेटली आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते। पहाड़ चढ़ने के बहुत सारे रास्ते हैं, लेकिन हमें एक ही फॉलो करना है और कंसिस्टेंटली फॉलो करना है। यही अप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे और बेसिक्स से स्टिक रहना है, एडवांस नहीं जाना, बेसिक्स को ही रिपीट करना है। कुछ कुछ चीज़ें होंगी जहाँ पे हमें थोड़ा सा एडवांस पढ़ना है, वो मैं बताऊंगा आगे सेशन में। लेकिन बहुत सारे एस्पायरेंट्स मैं देखता हूँ, जनरली वर्किंग वाले लोगों के साथ इशू होता है कि वो एक सब्जेक्ट पे आठ आठ किताबें पढ़ने में बिलीव करते हैं rather than reading that only one book eight times. तो ऐसा नहीं करना, हमें बड़े रिसोर्सेज को लिमिटेड रख के आगे बढ़ना है, क्योंकि हमारे पास समय भी कम है और हमारा पेपर भी उसी लेवल का आता है, तो उसको अच्छे से किया जाता है। सिलेक्शन का प्रोसेस एक बार दोबारा बताऊं बिकॉज मुझे आगे इसको एम्फेसाइज करना है। प्रीलिम्स जो था वो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, मेन 600 मार्क्स का है, इंटरव्यू 75 मार्क्स का है। प्रीलिम्स में जो जीएस का पेपर है वहाँ पे common questions, common GK related topic से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जस्ट लाइक जनरल साइंस है, करंट अफेयर्स है, हिस्ट्री ऑफ इंडिया है, वो तीनों ancient, medieval as well as modern India की जो हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, world geography, Indian geography, Indian culture है, इंडियन पॉलिटी, इकोनॉमी, फिर हरियाणा के भी सारे एस्पेक्ट्स, हरियाणा का हिस्ट्री क्या है, हरियाणा का कल्चर क्या है, थोड़ा सा पार्ट है। यहाँ पे इस तरीके के जीएस के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जनरल स्टडीज़ हम इनको नॉर्मली बोलते हैं। इसके बाद सी सेट का जो पेपर है, अभी वो क्वालिफाइंग है, तो इसमें बेसिकली थोड़ी सी बेसिक न्यूमरेसी पूछी जाती है, मैथमेटिक्स, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, फिर रीजनिंग एप्टीट्यूड आता है, देन कॉम्प्रीहेंशन आता है, इंग्लिश लैंग्वेज का कॉम्प्रीहेंशन है। अब इस पेपर में टेंशन थोड़ी कम हो गई है बिकॉज इसमें सिर्फ 33% मार्क्स ही हमें सिक्योर करने हैं। अब मेंस एग्ज़ाम जो कि हमारा एग्जैक्ट एनिमी है, मेंस एग्ज़ाम जहाँ पे हमें मैक्सिमम मार्क्स सिक्योर करने हैं सो दैट अच्छा रैंक मिले, अच्छी सर्विस मिले, एसडीएम मिले, तो उस काम के लिए हमें इन पेपर्स को समझना है और इनमें क्या तैयारी करें, क्या पढ़ें, उसको देखना है आगे। चार पेपर यहाँ पे होने वाले हैं। पहला पेपर इंग्लिश का होगा, 100 मार्क्स, वही प्लस टू लेवल की इंग्लिश यहाँ पे पूछी जाएगी। पेपर टू हिंदी है, 100 मार्क्स, प्लस टू लेवल की ग्रामेटिकल हिंदी आसान भाषा में पूछी जाएगी। Then paper three, paper four consist of general studies का 200 मार्क्स का पेपर है, वही लगभग वही जनरल स्टडीज़ जो मैंने आपको पीछे दिखाया उसी को थोड़ा और एलाबोरेट किया गया है सिलेबस को, और वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सिमिलरली पेपर फोर जो है वो एक ऑप्शनल पेपर है, उनतीस सब्जेक्ट्स की एक लिस्ट है, वहाँ से आपको एक सब्जेक्ट चूज करना है, उसमें से 200 मार्क्स का पेपर आएगा। टोटल बनते हैं जी 600 मार्क्स और 75 मार्क्स का इंटरव्यू, टोटल 675 मार्क्स। जिस यहाँ पे वो निकलेगी एक मेरिट जिसके अकॉर्डिंगली आपको सर्विसेज अलॉट होंगी, जो भी टॉप 50-60 जितनी वैकेंसीज हैं लोग आएंगे। ठीक है, मेंस में जीएस का पार्ट रहता है, जस्ट लाइक हिस्ट्री मैंने आपको ऑलरेडी बताया, geography of India, Indian polity, करंट नेशनल इश्यूज़ हैं, सोशल रेलेवेंस के इश्यूज हैं, सोसाइटी रिलेटेड है, सिक्योरिटी से रिलेटेड है, इंटरनल सिक्योरिटी, डिजास्टर मैनेजमेंट, इस तरीके की चीज़ें। इसका पार्ट टू रहता है हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस की तरफ, Indian economy, science and technology and एक चीज़ और एक्स्ट्रा है जो हम प्रीलिम्स में नहीं पढ़ रहे थे, that is related to statistical analysis, graphs and diagram, stats बोलते हैं इसको। ये ये एक सिलेबस है इसका, और ऑप्शनल का सिलेबस आपको अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली देखना होगा। इसी तरीके से पार्ट वन पार्ट टू में वो भी डिवाइडेड रहता है। अब हम बात करेंगे कि इन सारे टॉपिक्स को किन किन बुक्स से पढ़ना है, कौन सी बुक्स पढ़नी है, वो मैं आपको एक लिस्ट प्रोवाइड करूंगा, आप वहां से शुरू कर सकते हो। कुछ ऑप्शनल है, कुछ कंपलसरी है। पहला मैटर जो रहता है दैट इज़ करंट अफेयर्स, और काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो चुका है करंट अफेयर्स। ऐसा नहीं है कि बहुत मुश्किल है, ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पे ना सोर्सेज बहुत हो चुके हैं। आप किसी भी इंटरनेट वेबसाइट पे जाइए, डेली के 50-50 पेजेस के करंट अफेयर के नोट्स हैं। आप 50 पेजेस डेली के करंट अफेयर्स पढ़ोगे तो महीने के कितने हो गए? तो मोर देन थाउजेंड पेजेस लोग मैंने देखा है कि करंट अफेयर्स पे इकट्ठे करके बैठ जाते हैं, जिनका कोई भी लॉजिक नहीं बचता। इसलिए करंट अफेयर मुश्किल हो गया है, बिकॉज आजकल इन्फोडेमिक है, इन्फॉर्मेशन इतनी ज़्यादा स्पिल ओवर हो रही है इंटरनेट पे कि हमें हर एक रैंडम फैक्ट को याद करना बड़ा फैशनेबल हो चुका है, जो कि सारी तैयारी को ख़राब कर देता है। तो ये करंट अफेयर्स कैसे पढ़ने हैं, देखिए डेली न्यूज़पेपर पढ़ना है, जितने भी इंटरनेट पे कंपिलेशंस बनते हैं वो न्यूज़पेपर से ही निकल के आते हैं, तो डेली न्यूज़पेपर पढ़ना है। मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप इंडियन एक्सप्रेस पढ़िए। कुछ लोगों को इंडियन एक्सप्रेस अच्छा नहीं लगता, वो हिंदू पढ़ते हैं, तो हिंदू में आपकी स्टेट की खबरें नहीं आएंगी, तो हिंदू के साथ आपको द ट्रिब्यून फॉलो करना पड़ेगा। अगर नहीं दो न्यूज़पेपर्स पे जाना तो आजकल हिंदू की क्वालिटी वैसे भी डाउन जा रही है, तो आप इंडियन एक्सप्रेस पढ़ सकते हो, बहुत अच्छा न्यूज़पेपर है as far as civil services are concerned. कैसे पढ़ना है इस पर मैंने एक और वीडियो बनाया, वो आप यूट्यूब पे देख सकते हो। दो एक बार स्टडी करेंगे तो आइडिया हो जाएगा कि कैसे पढ़ना है। सिलेबस के अकॉर्डिंगली जो जो इंपॉर्टेंट हमारे टॉपिक हैं सिलेबस में, सोसाइटीज़, टेक्नोलॉजीज़, गवर्नेंस है, इंटरनेशनल रिलेशंस है, तो उनसे रिलेटेड न्यूज़ को पढ़ना है। इसके अलावा न्यूज़पेपर में बहुत सारी चीज़ें कई बार स्किप हो जाती हैं, तो आपको बीइंग अ वर्किंग पीपल आपके पास बहुत ज़्यादा समय तो होता नहीं है, कई बार न्यूज़पेपर मिस भी हो जाता है या आप बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ सकते, मल्टीपल सोर्सेज को नहीं देख सकते। तो आप एक काम करिए, मंथली एक मैगज़ीन ले लीजिए करंट अफेयर्स का, वो मंथली आपके करंट अफेयर्स को कंपाइल करके आपको दे देगा। Just like Drishti current affair today एक मैगज़ीन आती है, बहुत अच्छी मैगजीन है, आप उसको बाय कर सकते हो। समटाइम्स जब आप वेटर्न हो जाओगे, अभी नहीं, बिगनिंग में नहीं, पाँच छः महीने बाद आपको योजना और कुरुक्षेत्रा जो गवर्नमेंट मैगजीन है वो भी बाय करनी है और उनके कुछ ना कुछ एडिटोरियल्स को पढ़ना है। Prelims as well as mains में ये चीज़ें हेल्प करती हैं।
देन हम लोग हिस्ट्री की बात करते हैं। हिस्ट्री में मैं आपको अभी टेबुलर फॉर्म में दिखाऊंगा कि एन सी ई आर टीज़ कौन सी हैं और स्टैंडर्ड बुक्स कौन सी हैं। हिस्ट्री की एन सी ई आर टीज़ की लिस्ट यहाँ पे गिवी हुई है, आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर बहुत ही बेसिक से पढ़ रहे हो तो आप क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ जो एन सी ई आर टीज़ ये हैं इनको पढ़ सकते हो। अगर आपको ये बहुत ही बेसिक लग रहा है, बहुत ही बोरिंग लग रहा है, दो ये हैं, हर एक बंदे को सिक्स टू टेंथ पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है, तो आप एक काम करिए, तमिलनाडु बोर्ड की बुक्स इंटरनेट पे अवेलेबल है, इनकी वेबसाइट पे भी पीडीएफ अवेलेबल है। प्लस वन प्लस टू की हिस्ट्री की बुक्स ले लीजिए, इनको पढ़िए, they are more than sufficient. बहुत अच्छी बुक्स हैं, मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगती हैं। आप, आप सारा ये पोर्शन स्किप कर सकते हो, जस्ट आप ये चार बुक्स अगर पढ़ लेते हो तो आपकी हिस्ट्री अच्छे से तैयार हो जाएगी। फिर जस्ट उसको एक तड़का लगाना है ऊपर स्टैंडर्ड बुक्स का, तो इंडियन जो मेडिवल हिस्ट्री है उसको सतीश चंद्रा से पढ़ सकते हो, एंशिएंट तो यहीं से तैयार हो जाएगी, बहुत ज़्यादा हैवी है नहीं। देन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री सबसे uh, ज़्यादा वेटेज रखता है, तो उसके लिए एक स्टैंडर्ड बुक आती है स्पेक्ट्रम की, उसको आपने पढ़ना है। और वर्ल्ड हिस्ट्री के चार पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं हमारे मेंस के लिए, वो मॉडर्न हिस्ट्री की एक बुक आती है नॉर्मन लॉवी, इस बुक को पढ़ना है। बट पहले इन बेसिक बुक्स को पढ़ने के बाद इन बुक्स को फॉलो आपने करना है। अब जब जब आपको हिस्ट्री रिवाइज करनी है, हिस्ट्री की बेसिक एन सी ई आर टीज़ एक ही बार पढ़ी जाती हैं, इनको हाईलाइट करिए। हाईलाइट करने के बाद आपको रिवाइज करना ईजी हो जाएगा। उसके बाद जब भी पढ़ोगे आप स्टैंडर्ड बुक्स को फॉलो करोगे, और इसके अलावा और कोई स्टैंडर्ड बुक्स पे ना ही जाओ तो बेहतर है। इन्हीं को बार बार रिवाइज करते रहिए, यहीं से पेपर आ जाएगा, हार्डली जितना आपको चाहिए यहाँ से निकल आएगा। इसके बाद आर्ट एंड कल्चर है, तो आर्ट एंड कल्चर में एन सी ई आर टीज़ में प्लस वन की फाइन आर्ट्स की बुक आती है, बहुत अच्छी है। इन केस वैसे तो दे इट इज़ सफिशिएंट, जितना हरियाणा में आता है यहाँ से निकल आता है, एटी सेवेंटी एट्टी परसेंट यहाँ से निकल आएगा। फिर भी आपको एक, एक एडवांस लेवल की बुक जो आपके पास लेके रखनी है, कुछ चैप्टर्स उसके पढ़ने हैं, that is related to Nitin Singhania, Indian art and culture, Tata McGraw Hill की बुक है, नितिन सिंघानिया इसके ऑथर है, ये आपने खरीदनी है। एंड uh, उसके अलावा कुछ अदर सोर्सेज हैं, पेपर से पंद्रह दिन पहले मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की वेबसाइट को विजिट कर रहा है करा जाता है, या सी सी आर टी में जो कल्चर से रिलेटेड एस्पेक्ट्स हैं उनको देखते हैं। इंडिया ईयर बुक जो आती है उसमें एक चैप्टर होता है कल्चरल मॉन्यूमेंट्स को, उनको हमें पढ़ना है। ये पेपर से पहले पंद्रह बीस दिन प्रीलिम से पहले इनको एक बार देख लिया जाता है, कभी कभार यहाँ से क्वेश्चन निकल आता है। बहुत कम सोर्स रखे जाते हैं आर्ट एंड कल्चर के। ज्योग्राफी एक प्रोमिनेंट सब्जेक्ट है, तो N C E R T plus one plus two की चारों किताबें आपने पढ़नी है और 80% ऑफ द ज्योग्राफी आपकी यहाँ से तैयार हो जाएगी। जब जो नॉर्मली जो फंडामेंटल क्वेश्चन आते हैं वो यहीं से तैयार हो जाएंगे। फिर मैं आपको दो स्टैंडर्ड बुक्स बताता हूँ जो कि रिकमेंड करी जाती हैं, मैं नहीं करता लेकिन नॉर्मली आपको हर जगह मिलेंगी। पहली है जीसी लियोंग की बुक है, बड़ी छोटी सी किताब है फंडामेंटल ज्योग्राफी को लेकर, और दूसरी है माजिद हुसैन। जो माजिद हुसैन है इट इज़ कम्प्लीटली ऑप्शनल, आपको इतनी बल्कि बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं है अनटिल अनलेस आप ऑप्शनल की तरफ मूव नहीं कर रहे हो। ज्योग्राफी के क्वेश्चन बड़े बेसिक आते हैं, एनसीईआरटी लेवल के आते हैं, फिर भी फंडामेंटल ज्योग्राफी में कुछ ना कुछ अगर छूट जाता है तो जीसी लियोंग की एक छोटी सी किताब है, आप उससे फॉलो कर सकते हो। इसके साथ आपको बस एक ऑक्सफोर्ड का मैप फॉलो करना है, जो कि ऑक्सफोर्ड का स्कूल एटलस आता है, वो आपको मिल जाएगा मार्केट से, उसको रखिए। जब भी कोई नई लोकेशन न्यूज़पेपर में पढ़ रहे हो, जब भी किसी नई वाटर बॉडी, नए ओशियन को देख रहे हो, तो उसको मैप में लोकेट ज़रूर करिए। अपने स्टेट्स को न्यूज़पेपर में जो लोकेशंस आती हैं उनको, प्लस ज्योग्राफी पढ़ते हुए जो भी आप ह्यूमन या इकोनॉमिकल ज्योग्राफी पढ़ रहे हो तो जितनी भी रिसोर्सेज वगैरह हैं उनको मैप से याद करोगे तो बहुत ईजिली याद हो जाएगा। मैप बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं और ज्योग्राफी पढ़ने में हेल्प भी बहुत करता है। माजिद हुसैन कम्प्लीटली ऑप्शनल किताब है। अगर आप ज्योग्राफी में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो, ऑप्शनल तक जाना है, तो माजिद हुसैन बिगनर्स की बुक बनेगी। अदरवाइज़ आप इसको छोड़ सकते हो, लेके रख लेना, हौसला बना रहेगा। देन पॉलिटी, आईआर और गवर्नेंस के लिए पॉलिटी की बुक्स आती हैं जो हमारी एनसीईआरटी की बुक्स हैं। एनसीईआरटी की बुक्स में प्लस जो प्लस टू की हैं, just like political science, contemporary world politics या politics in India since independence, ये बुक काफ़ी अच्छी है पढ़ने के लिए, एक एक बेसिक फाउंडेशन बनेगा। फिर आप कोशिश करोगे डायरेक्टली ये दो बुक्स पढ़ने के बाद डायरेक्टली आप इंडियन पॉलिटी एम लक्ष्मीकांत एक बुक आती है बहुत अच्छी, standard bible of Indian polity for aspirants, इसको डायरेक्टली पढ़ना है। इन केस आपको यहाँ से कुछ समझ नहीं आता है तो you can switch to the previous year ninth tenth या उस तरीके की एन सी ई आर टीज़ पे आप स्विच कर सकते हो। वैसे आपको ज़्यादा पॉलिटी की एन सी ई आर टीज़ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, बिकॉज एम लक्ष्मीकांत ने सारा कुछ वहाँ पे कंसोलिडिफाई कर दिया है। इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए आप करंट अफेयर्स की एक एक्सटेंसिव स्टडी करोगे, या एक बुक आती है पवनीत सिंह की इंटरनेशनल रिलेशंस पे, उसको सिर्फ मेंस के टाइम आपने पढ़ना है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आप लिख लीजिए। पवनीत सिंह की एक बुक आती है टाटा मैग्रो हिल इंटरनेशनल रिलेशंस पे, उस बुक को पढ़ा जाता है। नॉर्मली इंटरनेशनल रिलेशंस आपके न्यूज़पेपर पढ़ते हुए थोड़े से रिफ्रेश हो जाते हैं। गवर्नेंस के लिए लक्ष्मीकांत की ये गवर्नेंस की भी बुक है, और एक एआरसी की रिपोर्ट आई थी उसका जस्ट मार्क इंटरनेट पे अवेलेबल है, उसको लेके पढ़िए। ये दोनों मेंस के टॉपिक्स कवर करता है। देन इकोनॉमी की बात करेंगे। इकोनॉमी में हमें सिर्फ और सिर्फ मैक्रो इकोनॉमी पढ़ना होता है। मैक्रो इकोनॉमी के अलावा आपको कोई कुछ भी ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता है नहीं। माइक्रो से एक आध क्वेश्चन आता है उसको छोड़ा जा सकता है क्योंकि ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। मैक्रो के लिए जो एनसीईआरटी की बुक्स हैं वो Indian economy plus one plus two की मैक्रो इकोनॉमी की बुक्स आती हैं। यहाँ पे भी आप तमिलनाडु बोर्ड की बुक्स अगर लेते हो मैक्रो इकोनॉमी की तो वो एनसीईआरटी से थोड़ी सी बेहतर है। तो आपका ऑप्शन है, आपको जो अच्छी लगे आप ले सकते हो। स्टैंडर्ड बुक्स जो आपने यहाँ पे फॉलो करनी है और ये करनी ही पड़ेगी, standard books is Sanjeev Verma, unique publishers की बुक आती है, बिगनर्स के लिए बहुत अच्छी किताब है, बहुत ईजिली इकॉनमी आपको समझ में आएगी। बाकी जो सोर्सेज रहेंगे, इकॉनमी देखिए कंटेम्प्रेरी सब्जेक्ट है, करंट अफेयर में भी चलता रहेगा।
और जस्ट लाइक ईयरली डॉक्यूमेंट्स आते हैं, इकोनॉमिक सर्वे आता है स्टेट का और यूनियन का, उसका समरी मिल जाता है जब भी आता है, वो समरी पढ़िए। बजट का डॉक्यूमेंट पढ़िए, इंडिया ईयर बुक का समरी देखिए, जो भी इकॉनमी से रिलेटेड फैक्ट्स और फिगर्स हैं उनसे क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। मेंस और प्री दोनों में आपकी हेल्प करता है। तो इस तरीके से इकॉनमी को आगे लेके जाना है। यहाँ पे एक और ज़्यादा रिकमेंडेड बुक है, दैट इज़ रमेश सिंह। ये टाटा मैग्रो हिल की बुक आती है, रमेश सिंह लिखते हैं टी एम एच की। मैं ये बुक आपके लिए रिकमेंड नहीं करूँगा, ये काफ़ी ज़्यादा बल्कि और अननेसेसरी Information से फिल्ड है। इससे अच्छा आप तमिलनाडु बोर्ड की एन सी ई आर टी जो बेसिक बुक्स हैं वो पढ़िए और संजीव वर्मा पढ़ लीजिए, they will be more than sufficient as far as economy is concern. Current affair साथ साथ पढ़ते रहिएगा। Then environment, environment से भी आजकल क्वेश्चन हरियाणा में बड़े बेसिक लेवल के आ रहे हैं। तो आप अगर क्लास ट्वेल्थ की N C E R T biology की बुक से चैप्टर थर्टीन टू सिक्सटीन पढ़ते हो, ये चार चैप्टर बड़े बेसिक इकोलॉजी के बारे में आपको पढ़ाते हैं। प्लस आप इनको सप्लीमेंट करोगे इन्वायरमेंट से रिलेटेड करंट अफेयर्स को, जितने भी इन्वायरमेंट से रिलेटेड करंट अफेयर्स हैं, मैगजीन्स मिल जाती है मार्केट में यहाँ से, या आप ये डेली वाइज पढ़ रहे हो तो that is an well and good. यहाँ से काम बन जाएगा। सिक्सटी सेवेंटी परसेंट इन्वायरमेंट के बेसिक्स जो हैं वो इन चैप्टर से आपके क्लियर हो जाएंगे। या क्लास इलेवन की बायोलॉजी में भी एक दो चैप्टर्स हैं जो एनवायरनमेंट से बिलोंग करते हैं, उनको भी आप पढ़ लीजिएगा। जस्ट इनको डाउनलोड कर लेना, पूरी बुक्स मत लेना एन सी ई आर टी की वेबसाइट से, तो वहाँ पे आपको पता लग जाएगा कौन कौन से चैप्टर्स एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। स्टैंडर्ड बुक अगर पढ़नी है तो वो शंकर आई ए एस की बुक है, it's an again bible for ecology and environment, अच्छी किताब है, इसको पढ़ सकते हो, बट अगेन थोड़ी सी बल्कि है, इनके समय कम है तो सिर्फ यहाँ तक कन्फाइन रहिए और करंट अफेयर पढ़ लेना साथ में। बाकी के जो सोर्सेज हैं अगर आप इसको स्किप करना चाहते हो तो एन आई ओ एस के एनवायरनमेंट के नोट्स आते हैं वो अच्छे हैं, या करंट अफेयर्स जो ऐसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया। लास्ट है science and technology and society. Science and technology में वही एन सी ई आर टी है बेसिक साइंस के लिए। कई लोगों को ये N C E R T boring लगती है तो ये आप स्किप कर सकते हो। डायरेक्टली आप अच्छी पब्लिकेशन जैसे लाइक टाटा मैग्रो हिल की साइंस एंड टेक्नोलॉजीज़ की बुक आती है या साइंस रिपोर्टर मैगजीन आती है, इनको पढ़िए। बेसिक साइंस यहाँ से क्वेश्चन क्लियर हो जाते हैं। बेसिक साइंस पूछी जाती है, प्रीलिम्स में ज़्यादा आता है। टेक्नोलॉजी पार्ट जो है वो मेंस में पूछा जाता है। टेक्नोलॉजी के लिए साइंस रिपोर्टर या इस तरीके की मैगजीन्स या जो आप करंट अफेयर की मैगजीन ले रहे हो उसका टेक्नोलॉजी सेक्शन ज़रा ध्यान से देखिएगा, वहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देन मेंस का इंडियन सोसाइटी का जो टॉपिक है, मेंस में छोटा सा एक टॉपिक रहता है इंडियन सोसाइटी, तो एन सी ई आर टी की जो बुक्स हैं वहाँ से इसकी कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी इनकेस क्वेश्चन आता है। फिर भी इसका करंट पढ़ना चाहते हो तो इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल वीकली एक मैगजीन आता है, करंट इकोनॉमिक इश्यूज़ को अच्छे से कंपाइल करता है। अगर आप दृष्टि आई ए एस वाली जो मैगजीन पढ़ रहे हो तो वहाँ पे इस मैगजीन का भी एक दो आर्टिकल्स वो इंक्लूड करते हैं, तो उस मैगजीन के केस में आपका ये काम भी बच जाएगा।
देन देन जो छोटे मोटे टॉपिक्स हैं मेंस वाले, just like internal security and disaster management है, तो एक अशोक कुमार है, आईपीएस है हमारे, इनकी बुक आती है टाटा मैग्रो हिल के द्वारा पब्लिश करे जाने वाली, challenge of internal security in India. इसमें डिजास्टर मैनेजमेंट भी है और इंटरनल सिक्योरिटी भी है। बड़ी छोटी सी बुक है, इसको आप फॉलो कर सकते हो। सिमिलरली डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए एक छोटे मोटे सोर्सेज हैं, योजना मैगजीन थी 2017 की, वो अच्छा इशू था, आज भी पीडीएफ अवेलेबल है और सारी चीज़ें जिस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं उसमें एक्सप्लेन्ड है, या एनडीआरएफ की वेबसाइट इसके बारे में मेंशन करती है। मेंस में जो स्टैट्स का क्वेश्चन आता है, एक या दो क्वेश्चन स्टैट्स और एनालिसिस एनालिसिस के रहते हैं। आप एनसीईआरटी प्लस वन की स्टैटिस्टिक्स की बुक्स लेके पढ़ दोगे तो मेरा काम हो जाएगा, but still if you want an assurance की मुझे एक स्टैंडर्ड बुक भी चाहिए तो स्पेक्ट्रम की स्टैटिस्टिकल एनालिसिस की किताब आती है, ये भी अच्छी है, राइट। हरियाणा जी के जो है वो नो योर स्टेट अरिहंत से पढ़ा जाता है या स्टेट का इकोनॉमिक सर्वे और बजट पढ़ा जाता है। बहुत कम छोटा सा स्टेट है हरियाणा, तो लंबा चौड़ा कुछ है नहीं, हार्डली दस या पंद्रह दिन में आप इसको ईजिली कर सकते हो। एंड जो इंग्लिश है वो लूसेंट की जनरल इंग्लिश की बुक आती है, या आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो वहाँ से कवर हो जाएगी। हिंदी जो भी लोकल व्याकरण की बुक्स आती हैं, गवर्नर की ग्रामर की बुक्स आती हैं, वहाँ से हिंदी और इंग्लिश आप अच्छे से पढ़ सकते हो। स्कूल लेवल की बुक्स हैं और उसी लेवल का पेपर आना है, बट ध्यान दीजिएगा ये स्कोरिंग पेपर है, आपका स्कोर इनमें अच्छा हो सकता है अगर आप इस पर ठीक ठाक फोकस करोगे, प्रैक्टिस करोगे। सो ये था ओवरऑल किताबें कौन सी पढ़नी चाहिए, सोर्सेज क्या पढ़ने चाहिए। देन हम लोग बात करते हैं प्रेपरेशन स्ट्रेटेजी का। देखिए प्रेपरेशन प्री और मेंस, ये तो पैटर्न देख के आपको क्लैरिफाई हो गया होगा कि प्री और मेंस को हमें कंबाइन ही तैयार करना होता है। प्री और मेंस साथ साथ चलते हैं, ये कभी अलग नहीं हो सकते। डेली न्यूज़पेपर आपको पढ़ना पड़ेगा। मेंस में अच्छे आंसर लिखने हैं, बिकॉज अच्छे आंसर ही आपको अच्छा स्कोर दिलवाएंगे। ऑप्शनल और जीएस में अगर आपने अच्छे आंसर लिखने हैं तो आपको आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी। जब 50-60% सिलेबस आप पढ़ लोगे तो उस सिलेबस से रिलेटेड मेंस के क्वेश्चन लेके अपने मेंटोर से उनकी आंसर राइटिंग शुरू करिए और उनको चेक करवाइए कि मैं इनको कैसे इंप्रूव कर सकता हूँ, राइट। टाइम आप स्पेंड करिए, जस्ट लगभग आठ से दस महीने जनरल स्टडीज़, एनसीईआरटीज और बुक्स को कंप्लीट करिए। उसके बाद अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट चाहे पैरेलली आप कर सकते हो, दो तीन महीने का समय ऑप्शनल सब्जेक्ट लेता है, एंड दो महीने जो है वो आपको प्री से पहले खाली रहना है, रिवाइज करना है सारे का सारा जीएस और सी सेट के कुछ टॉपिक्स जो आपको तंग करते हैं। और प्रीलिम्स के बाद, क्योंकि आपने प्री और मेंस एक साथ प्रिपेयर किया था, प्रीलिम्स के बाद सिर्फ और सिर्फ आपने फोकस करना है पेंडिंग टॉपिक्स जो आपके स्किप हो गए थे, स्टैट्स वगैरह, and answer writing, excessive answer writing आपको करनी है, सो दैट कि जो भी आप लिखो उसका सेंस बनना चाहिए, उसका प्रेजेंटेशन इतना अच्छा हो कि मेंस में आपका स्कोर बेहतर आए। और यही एक चीज़ है जो आपका सिलेक्शन अश्योर करेगी आने वाले टाइम में ना। अपनी हैंड राइटिंग को देखिए, उसमें किस तरीके की छोटी मोटी इंप्रूवमेंट्स हो सकती हैं। Once you are done with the syllabus, sixty seventy percent syllabus पूरा हो गया तो आप मॉक टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो।
पहला काम है, देखिए मॉक टेस्ट आपकी तैयारी को ठीक नहीं करते, वो जस्ट आपको प्रैक्टिस करवाते हैं। तो प्रैक्टिस पर्पज से आपको मॉक टेस्ट लेना है। आप पहले प्रीवियस ईयर पेपर लीजिए, हमारी वेबसाइट पे आपको मिलेंगे या कहीं से भी मिले, प्रीवियस ईयर पेपर्स लीजिए, उनको पढ़िए, उनको सॉल्व करिए, सारे पेपर्स को सॉल्व करिए अपने जिस तरीके से आप मॉक टेस्ट सॉल्व करोगे, प्रिंट निकलवा के। सॉल्व करने के बाद आपको कमियां दिखेंगी, यार ये टॉपिक आ रहा था मुझे आता नहीं, उनको रिवाइज करिए। जब ये काम हो जाएगा तो उसके बाद आपको कोई भी एक अच्छा मॉक टेस्ट सीरीज़ ले ले, ले लेना चाहिए। हार्डली वीक में तीन टेस्ट या दो टेस्ट आप दीजिए, प्री से तीन चार महीने पहले ये काम स्टार्ट करिए, तो प्रैक्टिस होगी। Hundred question means hundred topics, hundred topics में से आपको आइडिया होगा कि ये टॉपिक मुझे नहीं आता बिकॉज इसका क्वेश्चन गलत हो रहा है, तो उसको थोड़ा सा पढ़िए। इस तरीके से रिवीजन फास्ट हो जाता है। बाकी daily wise mock test, excessive mock test आपका टाइम ख़राब करेंगे, आपको फालतू की एनएक्साइटी देंगे, तो इनको थोड़ा लिमिटेड रखना है। करना ज़रूर है लेकिन इन पे रिलाई नहीं करना कि मेरी तैयारी हो जाएगी। तो लास्ट टॉपिक फॉर टुडे कि ऑप्शनल सब्जेक्ट कैसे चूज़ करा जाता है। पहले मैं दिखा दूं, ये एक लिस्ट है, आपको मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगा हमारे Telegram channel पे, या आप कॉल करना, हम आपको ये पीडीएफ सेंड भी कर देंगे। तो उनतीस सब्जेक्ट्स की लिस्ट है, तेईस पहले थे जिसमें सारे ऑलमोस्ट प्रोमिनेंट सब्जेक्ट्स यहाँ पे मिल जाएंगे, और छः सब्जेक्ट नए ऐड करेंगे। एंथ्रोपोलॉजी है, geology, management, medical science, philosophy, stats है, और ये आप एक स्क्रीनशॉट लेके भी अपने पास रख सकते हो। इनमें से कोई भी एक सब्जेक्ट आपको लेना है। द थिंग इज़ कि कौन सा सब्जेक्ट आपको चूज़ करना है। तो पहले देखिए आपने अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन अगर करी है तो, या आपकी ग्रेजुएशन के टाइम पीजी यूजी में आपके पास कौन सा सब्जेक्ट था। इन केस वो सब्जेक्ट आपके पास जो भी रहा इन उनतीस सब्जेक्ट्स में एग्जिस्ट करता है, और आप उसका पुराना पेपर देखिए, प्रीवियस ईयर का पेपर, अगर आपको आज भी वो क्वेश्चंस, वो टॉपिक्स जो हैं वो रेलेवेंस लग रहे हैं अपनी पढ़ाई के साथ, आपको याद आ रहा है, तो प्लीज़ उसी सब्जेक्ट को फॉलो करिए, किसी की सलाह मत मानिए। अगर आपको पीजी और यूजी करते हुए इन सब्जेक्ट्स में इंटरेस्ट नहीं था, आपने वैसे ही करा, तो आप जनरल स्टडीज़ जो पढ़ रहे हो, जो आप जनरल स्टडीज़ में पढ़ रहे हो, history, polity, geography, economy, society, sociology, तो उन सब्जेक्ट्स के पुराने पेपर देखिए और अपने आप को इवेल्युएट करिए छः सात महीने जीएस पढ़ने के बाद कि मैं कौन से सब्जेक्ट में बेहतर परफॉर्म कर सकता हूँ। जिस जिस सब्जेक्ट में आपको इंटरेस्ट डेवलप हो रहा है, आप उस सब्जेक्ट को ऑप्शनल चूज़ करिए। किसी की बातों में आके, किसी के पुराने एक्सपीरियंस को देख के, किसी टीचर की बात मान के ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज़ नहीं करा जाता, because it is ultimately you जो पेपर देने जा रहा है और वही लोग आपके पेपर को एनालिसिस करके आपको स्कोर देने वाले हैं। तो आप जो पेपर को अच्छा लिख सकते हो आप उसको चूज़ करिए। अगर पीजी यूजी में कोई भी सब्जेक्ट था ऑप्शनल में है, तो मेरा प्रेफरेंस वही रहेगा कि आप उस सब्जेक्ट में जाइए, आपने पाँच छः साल उसको पढ़ा है, दो तीन महीने एनालाइज करके आप अच्छे से कर सकते हो। अगर इंटरेस्ट बिल्कुल डेवलप नहीं हो रहा है या इंजीनियरिंग के कुछ सब्जेक्ट हैं जो ऑप्शनल में है ही नहीं है, तो आप जीएस में से जो आपने already history, polity, geography, sociology इनको पढ़ा है, इनको चूज़ करने की कोशिश करिए।
इन दो में से आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट निकल आएगा। ये मैंने आपको ऑलरेडी लिस्ट दिया है, तो इस सारी चीज़ों के साथ आप अपनी प्रेपरेशन शुरू कर सकते हैं। स्टिल अगर आपके कुछ डाउट्स हैं, मैंने एक बहुत लंबा वीडियो ले लिया, अगर आप देखते देखते यहाँ तक पहुँच ही गए हैं तो you you are a serious aspirant. आपके अब भी बहुत सारे क्वेश्चंस I hope pending रहे होंगे, तो आप मुझे बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे ढूंढ के मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको वहाँ पे रिस्पॉन्स करूँगा। या जो स्क्रीन पे नंबर फ्लैश हो रहा है यहाँ पे कॉल करिए, आपके क्वेश्चन सुने जाएंगे, आपको जवाब भी दिया जाएगा। मेरे से बात करनी है तो ये लोग करवा देंगे, उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ सकता है। So I am done with the all the questions, all the strategies जो बताई थी। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, अगर कोई इशू हो तो कमेंट करिएगा। Thank you for watching this.